Good morning students, working teacher channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम माध्यमिक शिक्षा परिषद ओडिशा की ओर से दसवीं कक्षा के जो हिंदी किताब हिंदी सौरभ, उसमें से एक पाठ अध्ययन करेंगे। आज हम संत कवि kabirdas जी के Anmolbani अध्ययन करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे के वीडियोस के लिए। वीडियो के बीच में बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हैं, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए देखें। Anmolbani, Anmolbani का मतलब जिस वाणी का कोई मोल नहीं। सच में kabirdas जी के दोहे हिंदी साहित्य के लिए एक वरदान के सदृश है। इनके सिर्फ दो पंक्तियों में जीवन के बड़े से बड़े रहस्य तय हुए हैं। इनके दोहे इतने सरल है कि सभी के दिल और दिमाग में उतर जाते हैं। इनके वाणी न सिर्फ हिंदी साहित्य को संवारा है, बल्कि समाज को सही दिशा दिखाने में भी सक्षम है। संत kabirdas जी एक ऐसी शख्सियत, महान कवि हैं जिन्होंने कभी शास्त्र नहीं पढ़ा, फिर भी ज्ञानियों की श्रेणी में सर्वोपरि हैं। तो बच्चों, आपको पता है कि ये कौन है? यही है वो महान कवि संत कवि kabirdas जी। महान कवि kabirdas जी का जन्म सन तेरह सौ अट्ठानबे में काशी में हुआ था। कहा जाता है कि वे एक तालाब के किनारे मिले। <laughs> विधाता का खेल देखिए, किसको पता था कि तालाब के किनारे मिलने वाला एक छोटा सा बच्चा एक दिन भारत के श्रेष्ठ कवियों में गिने जाएंगे। एक जुलाहा दंपति नीरू और नीमा लहारतारा तालाब के किनारे कबीर जी को पड़ा हुआ पाया, जिसे वो अपने घर ले आए। उसका पालन पोषण भी किया। बाद में यही लड़का कबीर कहलाया। वे कपड़ा बुनने का काम करते थे। ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन बड़े अनुभवी थे। बुद्धि विवेक से काम लेते थे, बहुत बातें जानते थे। वे सभी धर्मों को बराबर मानते थे। मतलब जितने भी धर्म थे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, इन सारे धर्मों को बराबर मानते थे। इसीलिए उन्हें हिंदू भी पूजा करते थे और मुस्लिम भी पूजा करते थे। बहुत बड़ी बात यह है कि वे ईश्वर के निर्गुण और निराकार रूप को मानते थे, मतलब जिसका कोई आकार नहीं। वे सभी धर्मों का मालिक एक ईश्वर निराकार को ही मानते थे। उस समय धर्म और समाज में बड़ी गड़बड़ी थी। कबीर ने अपने वाणी से उसे दूर करने को प्रयत्न किया। लोगों में जाति पाति ऊंच नीच का भेदभाव था।
विभिन्न धर्मों के अनुयायी आपस में झगड़ते थे। उनका कहना था कि सभी मनुष्य इस दुनिया में बराबर हैं। बाह्य आडंबर, अंधविश्वास फैल गया था। कबीर जाति भेद, मूर्ति पूजा, बाहरी आडंबर आदि का विरोध करते थे। वे बाहरी धार्मिक कर्मकांड की अपेक्षा भक्ति भाव पर बल देते थे। वे तीर्थ व्रत, जप तप, मूर्ति पूजा आदि बाहरी काम छोड़ सच्चे दिल से भगवान की भक्ति करने को कहते थे। वे सदाचार, सच्चाई, भाईचारे, धार्मिक सहिष्णुता का प्रचार करते थे। कबीर का व्यक्तित्व सादा सीधा पर बड़ा प्रभावशाली था। उनकी वाणियों को उनके शिष्यों ने बीजक नामक ग्रंथ में संग्रहित किया। क्योंकि कबीर अनुभवी थे पर पढ़े लिखे नहीं थे, इसीलिए उनके अमूल्य वाणियों को उनके शिष्यों ने उनके मुख से सुनकर रचना किया और बीजक नामक ग्रंथ में संग्रहित किया। बीजक ग्रंथ के मुख्य तीन भाग हैं, साखी, सबद और रमैनी। उनकी भाषा मिश्रित खड़ी बोली है। खड़ी बोली मतलब राजस्थानी, अरबी, फारसी, संस्कृत, भोजपुरी, इन सारी भाषाओं का मिश्रित रूप जो उस समय जन समाज में प्रचलित थी। वे अपने गुरु रामानंद स्वामी का बड़ा आदर करते थे। बच्चों, इसे ध्यान से पढ़ना, ये परीक्षा में आ सकते हैं। कबीर जी के दोहे इतने सुंदर और सरल है कि वो दिल और दिमाग में रह जाते हैं। तो चलिए अब हम उनके अनमोल दोहे के बारे में अध्ययन करते हैं। साँच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप, जाके हृदय साँच है ताके हृदय आप। पहले हम इन शब्दों के अर्थों को जान लेते हैं। साँच का मतलब है सत्य, बराबर का मतलब है समान, ये तो आप लोगों को पता होगा। तप का मतलब क्या? तप कौन करते हैं? मुनि ऋषि। तो तप का मतलब है तपस्या या फिर ज्ञान। झूठ का मतलब क्या है? मिथ्या। हृदय, जाके हृदय, हृदय का मतलब हृदय में, जाके मतलब जिसके, जाके हृदय मतलब जिसके दिल में, ताके का मतलब उसके। आप यहाँ पर ईश्वर को संबोधित किया गया है, इसीलिए आपका मतलब यहाँ पर ईश्वर है। कबीर ने इस दोहे के माध्यम से सत्य को सबसे अधिक महत्व दिया है। साँच बराबर तप नहीं, झूठ बराबर पाप। साँच बराबर तप नहीं है का मतलब सत्य के समान कोई तपस्या नहीं, झूठ बराबर पाप मतलब मिथ्या के समान कोई पाप भी नहीं। यहाँ पर कबीर का यह कहना है कि सत्य हमेशा के लिए महान होता है। इस संसार में सत्य के समान कोई भी तपस्या या फिर ज्ञान नहीं। यहाँ पर कबीर ने सत्य को तपस्या के साथ बराबरी किया है। उसी प्रकार झूठ या मिथ्या के बराबर पाप या बुरा काम नहीं।
कारण बुरा काम करना पाप है। जिसके हृदय में सत्य का निवास है, अर्थात जो हमेशा सच बोलता है, उसका हृदय निर्मल है, पाप रहित है। उसके दिल में पाप नहीं होता, जो हमेशा सच बोलता है। और उसके निर्मल हृदय में भगवान विराजमान करते हैं, क्योंकि उसके दिल में पाप नहीं होता या फिर झूठ नहीं होता। अर्थात सत्यवादी को भगवान के दर्शन मिलते हैं। जो हमेशा सच बोलता है उसे ही भगवान का दर्शन मिलता है, क्योंकि वे महान होते हैं, तत्वदर्शी होते हैं। समाज सत्यवादी का आदर करता है और पापी का अनादर। अब हम अगला पंक्ति का व्याख्या करेंगे। जो तो को कांटा बुबे ताही बोए तो फूल, तो को फूल को फूल है, बाको है त्रिशूल। पहले शब्द का अर्थ जान लेते हैं। यहाँ पर तोको का मतलब है तुझको, कांटा, कांटा का मतलब है कंटक, बुवे मतलब बोना। हम क्या बोते हैं? बीज बोते हैं, तो बुबे का मतलब बोता है। ताही मतलब उसे, तोको तुझको, बाको उसको, त्रिशूल त्रिशूल या तीन गुना। यहाँ पर कबीर का कहना है कि यह सत्य है, प्रमाणित है कि अच्छे काम करने वालों को अच्छा फल मिलता है और बुरे काम करने वालों को बुरा फल मिलता है। जैसे कहावत में है ना, जैसी करनी वैसी भरनी, अर्थात सभी को कर्म के अनुसार फल भुगतना पड़ता है। मतलब जो जैसा कर्म करेगा वैसा फल उसे सुनिश्चित मिलेगा। जैसी करनी वैसी भरनी। कबीर के कहने का अर्थ है कि जो तेरे रास्ते में कांटा बोता है, अर्थात जो तेरी बुराई करता है, पीछ पीछ में हो या सामने हो, तुम उसके रास्ते पर फूल बिछा दो। मतलब तुम उनके साथ कुछ भी बुराई मत करो, उनके साथ अच्छाई करो, भलाई करो। इसका नतीजा यही होगा कि तुम्हारी अच्छाई से तुम्हें अच्छा फल मिलेगा, उसकी बुराई के लिए उसको बुरा फल मिलेगा। इसीलिए तो कहावत में है, जैसी करनी वैसी भरनी। मतलब हुआ कि अच्छा काम करो और अच्छा फल पाओ। धीरे धीरे रे मना, धीरे धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, रित आए फल होए। ये दोहे मुझे बहुत ही पसंद है। पहले इन शब्दों का अर्थ जान लेते हैं। मना का मतलब है मन, होए का मतलब होता है। माली जो बाग में पेड़ पौधों को देखभाल करने वाला होता है उसे कहते हैं। सींचे का मतलब सींचता है, मतलब पेड़ में जो पानी देते हैं, पानी सींचना, वही सींचना। घड़ा का मतलब मटका, ऋतु का मतलब मौसम या फिर समय, होए का मतलब होता है।
यहाँ पर कबीर का यह कहना है कि काम धीरे धीरे होता है, उसके लिए धैर्य की आवश्यकता है। धैर्य हर वक्त रखना चाहिए। इसके लिए उदाहरण देकर कबीर कहते हैं कि माली के सौ घड़ा पानी सींचने पर भी किसी भी पेड़ में समय के पहले जल्दी से फल नहीं लग जाते। कैसे लगेंगे? समय ही चाहिए। जब उसमें फल आना होगा वो खुद ही खुद आ जाएगा, समय से पहले नहीं आएगा। इसीलिए ऋतु की प्रतीक्षा करनी पड़ती है। वक्त आने से ही पेड़ में फल लगते हैं। यहाँ पर कबीर का कहना है कि मन में धीरज रखना चाहिए, क्योंकि धीरज हराने से भी समय से पहले कुछ नहीं होगा। तो आज का पाठ्यसार जान लेते हैं। kabirdas जी का जन्म सन तेरह सौ अट्ठानबे में काशी में हुआ था। kabirdas जी की वाणियाँ बीजक नामक एक ग्रंथ में संग्रहित है। सत्य के समान तपस्या नहीं है, झूठ के बराबर पाप नहीं है। जो सत्यवादी है उसके हृदय में भगवान निवास करते हैं। जो तुम्हारे रास्ते पर कांटा बोता है तुम उसके रास्ते पर भी फूल बिछाना चाहिए। अच्छे कर्म के लिए अच्छा फल और बुरे कर्म के लिए बुरा फल मिलता है। सभी काम का फल उचित समय आने पर ही मिलता है, केवल इच्छा करने से फल तुरंत नहीं मिलता। माली पेड़ पर सौ घड़ा पानी सींचने पर भी पेड़ तुरंत फल नहीं धारण करता। ऋतु अर्थात वक्त आने पर ही पेड़ फल धारण करता है। आज का हमारा प्रश्न है, सांच की तुलना किसके साथ की गई है? दूसरा, इन दोहों की रचयिता कौन है? तीसरा, प्रथम दोहे में आप शब्द का अर्थ क्या है? इन सभी प्रश्नों का उत्तर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें आगे की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। धन्यवाद।